Hello friends, welcome to the UPSC curriculum channel. ये वीडियो मैं फिर से रिकॉर्ड कर रही हूँ Tuberculosis की। इससे पहले मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड करी थी और अपलोड भी करी थी, बट कुछ वॉइस प्रॉब्लम्स की वजह से आप लोगों को समझ नहीं आ रही थी, इस वजह से मैंने इसको फिर से रिकॉर्ड की है और ये वीडियो आपको शाम तक मिल जाएगी। तो चलिए हम अपना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि TB क्या होता है, किया है।
TB को क्योर करने के लिए उनके बारे में डिस्कस करेंगे।
तो अगर हम बात करें तो इसमें हम सबसे पहले अगर हम देखें तो Tuberculosis क्या है।
तो TB के सिम्टम्स, ट्रांसमिशन और जो Initiatives गवर्नमेंट ने।
Tuberculosis एक इन्फेक्शन है जो कि कॉज्ड होता है एक बैक्टीरिया की वजह से, और वो बैक्टीरिया क्या है, माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis. ये इस बैक्टीरिया की वजह से TB होता है। ये प्रैक्टिकली अफेक्ट कर सकता है किसी भी, यानी कोई भी ऑर्गन की बॉडी को, यानी any organ of the body. लेकिन जो most कॉमन है वो है लंग्स। ये लंग्स को बहुत ही जल्दी अफेक्ट करता है और बहुत ही जल्दी या ये सबसे पहले लंग को ही इफ़ेक्ट करता है। और अदर पार्ट्स की बात करें तो ये किसी भी पार्ट में, ब्रेन है, इंटेस्टाइन है, इन सब में भी ये इफ़ेक्ट करता है। अगर हम Tuberculosis का देखें तो इस टाइम बहुत सारे केसेस आए हैं TB से रिलेटेड। आपने न्यूज़ में भी देखा होगा कि इससे रिलेटेड काफ़ी न्यूज़ आती रहती है। आगे हम बात करेंगे जो TB है उसका ट्रांसमिशन कैसे होता है। ट्रांसमिशन की बात करें, ये एक एयरबॉर्न इन्फेक्शन है जो कि स्प्रेड होता है जब हम किसी के क्लोज कांटेक्ट में आते हैं जो पर्सन इन्फेक्टेड रहता है। यानी कि एक पर्सन है, अगर वो TB से इन्फेक्टेड है और अगर हम उसके पास जाते हैं और उससे बातें करते हैं तो ज़्यादा क्लोज़ कांटेक्ट आने से, यानी क्या होता है कि जैसे आप बात कर रहे हैं और उसने आ, उसे छींक आ गई, ठीक है, या फिर उसने खांस दिया, तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमें प्रॉब्लम हो सकती है उसके कांटेक्ट में आने से। और ये स्पेशली कहाँ पे होता है, जहाँ पे डेंसली पॉपुलेटेड स्पेस हो और वहाँ पे वेंटिलेशन भी पुअर हो। अब बात करेंगे सिम्टम्स की, तो सिम्टम्स बहुत कॉमन है, ठीक है। जो TB होता है उसमें जो सिम्टम्स है वो क्या है, कफ है, स्प्यूटम, कफ के साथ स्प्यूटम हो सकता है और ब्लड एट टाइम्स, कभी-कभी ब्लड भी आ सकता है, चेस्ट पेन होता है, वीकनेस होती है, वेट लॉस होता है, फीवर होता है और नाइट स्वेट्स होते हैं। ये सारे क्या है, सिम्टम्स हैं। जिस पर्सन को TB होती है उसमें ये सिम्टम्स पाए जाते हैं।
नेक्स्ट है हमारा ट्रीटमेंट। अब ट्रीटमेंट की बात करें कि क्या TB ट्रीटेबल है, क्या हम उससे उसको मेडिसिन या फिर इंजेक्शन के थ्रू से है ट्रीट कर सकते हैं, तो येस आंसर है हमारा हाँ कि हम TB को ट्रीट कर सकते हैं और क्योर कर सकते हैं। ये ट्रीटेबल एंड क्योरेबल डिजीज़ है। और अगर हम आगे चलें कि गवर्नमेंट ने क्या-क्या Initiatives लिए हैं TB को कॉम्बैट करने के लिए, तो उसमें से पहला पॉइंट है प्रधानमंत्री TB मुक्त भारत अभियान। दूसरा इनिशिएटिव है national strategic plan NSP for tuberculosis elimination 2017-2025। Next है TB हारेगा देश जीतेगा campaign and the fourth one is Nikshay Poshan Yojana. ये चार Initiatives हैं जो कि TB से लड़ने के लिए गवर्नमेंट ने स्टार्ट किए हैं। तो I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आ गई होगी और जो ये Initiatives हैं इनको आपने अच्छे से देख लेना है। यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है और अगर आप लोगों की कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो most important पार्ट है इस वीडियो का वो ये है कि आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। So thank you so much guys for watching my video. मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। और जो वीडियो का मेन पार्ट है जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा याद रखना है, वो आपके एग्ज़ाम्स में पूछा जा सकता है, वो है माइकोबैक्टीरियम Tuberculosis. ये उस इन्फेक्शन का।